अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, drama से Ehsaan Faramosh के नेक्स्ट एपिसोड में तो ट्विस्ट आया था, मगर अब की बार और ट्विस्ट आ चुका है। जैसे कि हमने आपको बहुत पहले बताया था कि कबीर और नवाल एक होंगे, अब की बार ये सब कुछ होने जा रहा है। नवाल जिसकी एंट्री से हमजा और फलक का सारा फंक्शन स्पॉइल हो जाता है और साथ ही साथ मूड भी। मगर यहाँ पर कबीर के लिए मुश्किल तब आन पड़ती है जब इल्हाम की आया जॉब छोड़कर जा रही है, वो भी मजबूर होकर क्योंकि उसने अपने शोहर के साथ किसी और शहर में शिफ्ट होना है। ये सुनकर तो कबीर बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है कि इल्हाम के लिए एक ही दिन में मैं कैसे अरेंज करूंगा। मगर अभी बहुत मजबूर होकर वो नवाल के पास इल्हाम को छोड़ता है। जब नवाल को मालूम हुआ कि इल्हाम के पास अब कोई नहीं होगा तो यही नवाल होती है जो इल्हाम का अपने घर में welcome करती है, उसके लिए अपना पूरा रूम डेकोरेट करती है। यूं इल्हाम के साथ इतना अच्छा टाइम स्पेंड हुआ नवाल को मालूम ही नहीं होता। जबकि व्यूअर्स दूसरी जानिब इस हमजा की आंखों पर पट्टी वैसे ही बंधी है और अब के बाद वो फलक के कहने में आकर कोई और कारनामा सर अंजाम देता है। फिर हो सकता है कहीं बाहर घूमने के लिए जा रहा हो। खैर फलक को लिए अपनी वालदा के पास आता है। अब अपने बेटे की वजह से हमजा की वालदा बहुत ज्यादा परेशान है। इकलौता बच्चा है मेरा, पता नहीं वो लड़की मेरे बेटे को क्या क्या पट्टियां पढ़ा रही है। वो सब कुछ क्यों नहीं देख सकता जो तुम और मैं देख सकते हैं उसके बारे में। तो बच्चों अब अपनी वालदा को क्या कह सकती, तसल्ली दे सकती है। मामा जिस दिन हमजा की आंखें खुल गई ना, वो एक मिनट नहीं लगाएगा फलक को अपनी जिंदगी से निकालने में। जबकि व्यूअर्स दूसरी जानिब आलिया भाभी अपने वापस घर में आ चुकी हैं, लेकिन परमानेंट नहीं। वो तो कुछ काम निपटाने आई हैं और अपनी बेटी के डॉक्यूमेंट्स भी रेडी करवाने, और वो कबीर को भी बता चुकी हैं कि वो अब परमानेंट वहीं सेटल्ड हो जाएंगे। मगर वो इल्हाम को लेकर अब बहुत ज्यादा परेशान होती हैं क्योंकि कबीर अपनी बेटी इल्हाम को आलिया भाभी के साथ भेजने के लिए तैयार नहीं। भाभी ऐसे तो मैं अकेला पड़ जाऊंगा, मैं ऑफिस से वापस आता हूँ, मुझे खुशी है मैं अपनी बेटी से मिलने जा रहा हूँ, इसके बगैर तो मैं एक लम्हा नहीं बिता सकूंगा। तो फिर एक दिन आलिया भाभी कबीर को सलाह दे ही देती हैं, कबीर तुम फिर से शादी कर लो। ये सुनकर कबीर परेशान हो गया। भाभी आपने ये बात सोची भी कैसे, मैं दूसरी शादी हरगिज नहीं करूंगा। मगर आलिया भाभी तो चाहती हैं कि कबीर दूसरी शादी कर ले और उनकी नजर में लड़की भी है। मगर कबीर तो कोई बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं होता। कबीर ने साफ बता दिया कि वो परेशान मत हो, मैं किसी न किसी तरह से मैनेज कर लूंगा ना भाभी। अब ये तो आलिया भाभी हैं जो कुछ वक्त के लिए वापस आई हैं, इल्हाम इनके पास रहती हैं, तो फिर ये कबीर आखिर क्या करेगा। ऐसे में आलिया भाभी नवाल की उनसियत भी उससे जानती हैं कि वो इल्हाम का कितना ख्याल रखती है, उसे कितना चाहती है। फिर यूं ही कुछ वक्त बीतने के बाद आलिया भाभी कबीर से फिर से दूसरी शादी के मुतालिक बात करती हैं, मगर कबीर फिर से झटकने लगा। तो आलिया भाभी ने भी बता दिया, तुम दोबारा शादी इसीलिए नहीं करना चाहते ना कि जो लड़की आए शायद वो इल्हाम को एक्सेप्ट ना करे या फिर उसका उतने अच्छे से ख्याल ना रख सके जैसे एक माँ रखती है। तो बिल आखिर आलिया भाभी दिल की बात जबान पर ले ही आती हैं, अगर तुम्हारी शादी नवाल से हो जाए तो।
ये सुनकर वो हैरान हो जाता है। आलिया भाभी आप ऐसे कैसे कह सकती हैं? आपको मालूम है कि उस नवाल की क्या कंडीशन है और उसके अलावा वो मुझे क्यों एक्सेप्ट करेगी, वो मुझे डिजर्व नहीं करती। आलिया भाभी कबीर को समझाने की कोशिश करेंगी, कबीर तुम प्लीज सिचुएशन को समझो, बात को समझो, नवाल के अलावा इल्हाम का कोई अच्छे से ख्याल नहीं रख सकेगा। कबीर को इस बात में कोई शक और शुबा नहीं होता कि मुझे उसकी तरफ से कोई शक और शुबा नहीं है कि वो इल्हाम का ख्याल नहीं रखेगी, बल्कि वो मुझसे ज्यादा उसका ख्याल रखती है, उसके लिए फिक्रमंद होती है। तो फिर जैसे कैसे करके आलिया भाभी कबीर को मना ही लेंगी। कबीर बस तुम्हें तसल्ली है ना, मुझे एक बार नवाल से बात तो करने दो। कबीर रोकना चाहता है मगर भाभी तो आलिया भाभी उसे कह देंगी, कबीर बस एक बार मुझे उससे बात कर लेने दो। और फिर यूं ही आलिया भाभी पहुंच जाती हैं नवाल के घर, उससे बैठकर दो चार बातें करती हैं, उससे हाल अहवाल पूछती हैं कि मुझे तुम्हारी वजह से बहुत परेशानी है, और साथ ही वो इल्हाम का जिक्र भी करेंगी। नवाल इस बात को भी एक्सेप्ट करेगी कि हाँ इल्हाम की परेशानी ज्यादा है, कोई उसका अच्छे से ख्याल रखने वाला हो, और वैसे भी वो पहले वाली आया से काफी अटैच हो चुकी थी। तो बिलाखिर आलिया उससे बात कर ही लेगी, नवाल अगर तुम कबीर से शादी कर लो तो। ये सुनकर तो नवाल भी हैरान हो जाती है, जैसे कि तासुरात थे इस कबीर के। पर आलिया भाभी ऐसे में तो सारे बोहतान सच साबित हो जाएंगे कि शायद मेरा और कबीर के साथ चक्कर था। तो आलिया उसे समझाने की पूरी कोशिश करेगी, देखो नवाल हमने इल्हाम का सोचना है, उसे एक माँ की जरूरत है और ऐसी माँ की जो उसे एक्सेप्ट करे, जो उसे एक सगी माँ की तरह प्यार दे। अब नवाल जो कि ऐसे में सोचने के लिए वक्त मांगेगी, मगर इसी दौरान उसे अपनी मरती हुई वालदा से किया हुआ वादा भी याद आएगा और उनकी बातें भी कि नवाल तुम इल्हाम का ख्याल रखना, उसे अपने जैसा बनाना। बिलाखिर इल्हाम की खातिर नवाल कबीर से शादी करने के लिए राजी हो ही जाएगी और यही व्यूवर्स होगा कबीर और नवाल की नेक नियति का सिला। दोनों ही एक दूसरे के लिए बने हैं और एक दूसरे को डिजर्व भी करते हैं। पहले पहल कबीर को नवाल एक्सेप्ट नहीं कर सकेगी, मगर वो इल्हाम का ख्याल रखने में कोई कोताही नहीं बरतेगी, वो तो उसे सगी माँ की तरह प्यार देगी। और फिर व्यूवर्स आप देखेंगे इस ड्रामे में और ट्विस्ट। ऐसे में अगर आप जानना चाहते हैं कि इस फलक का अंजाम क्या होगा और नवाल और कबीर के साथ क्या होगा, तो ऐसे में आप Ehsaan Faramosh drama सीरियल की मुकम्मल कहानी देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो का लिंक अवेलेबल है, आप इस वीडियो को डायरेक्ट यहीं से देख सकते हैं। तो व्यूवर्स अब कौन कौन एक्साइटेड है नवाल और कबीर को एक साथ होता देखते, इसके मुतालिक हमें अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। मज़ीद drama रिव्यूज के लिए आप देखते रहिए Urdu tv.